जय हिंद टू ऑल डिफेंस एस्पिरेंट, स्वागत है एक बार फिर से आपका The Tutors Academy के यूट्यूब चैनल पर और मेरे साथ my name is Abhishek and I welcome you once again. तो स्वागत है पीवाईक्यू की सीरीज में आपका सभी का। और कम्युनिटी पर आपको एक क्वेश्चन मिला होगा, CDS प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा, CDS सेकंड 2015 में आया हुआ सेट ए का क्वेश्चन नंबर 43। और खास बात यह है कि CDS में आते हैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट, जो कि NDA में भी पहले आते थे, और यही रूल्स हमारे जो यहाँ पर काम आते हैं वही हमारे एग्जैक्ट रूल्स काम आते हैं स्पॉटिंग एरर्स में। यानी कि यहाँ पर ये जो एरर दे रखी है, एक फ्रेज में एरर है, यही फ्रेज स्पॉटिंग एरर में भी यूज कर सकते थे गलत तरीके से। तो अगर आपको इन फ्रेजेस के बारे में पता है तभी आप एरर ढूंढ पाओगे, अदरवाइज आप जबरदस्ती दूसरे किसी पार्ट में एरर ढूंढते रह जाओगे और आप असली एरर नहीं पकड़ पाओगे। यहां पर क्या सेंटेंस में बोला गया है, our plan for the trip, हमारा जो प्लान था ट्रिप का वो fell down because we had no money, क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं थे। तो बेसिकली क्या कहना चाह रहा है आपको समझ में आ गया होगा कि उसका प्लान फेल हो गया है ना, क्योंकि पैसे नहीं थे। तो एक एक करके इनके बारे में थोड़ा बात करेंगे। फॉल डाउन तो आपने सुना होगा ना कि आप कहीं पर खड़े हुए हैं, आप नीचे गिर गए, है ना, तो आ, क्या हो गया, फॉल डाउन, नीचे गिरना। यहां पर नीचे गिरने का तो कोई सेंस ही नहीं है, यहां पर हमें बात करनी है फेल हो गया, है ना। फिर है फॉल ऑफ। देखिए फॉल ऑफ का मतलब क्या होता है, कभी हम जैसे मान लो मैं साइकिल चला रहा हूं या मैं बाइक चला रहा हूं, साइकिल या बाइक पे चलते चलते मेरा हेलमेट गिर गया, तो मैं क्या बोलूंगा, माई हेलमेट फेल ऑफ। जैसे ये पेन है, इस पेन में ना कुछ पार्ट्स हैं, जैसे एक छोटा सा इसका एक पार्ट है, जैसे मैं इसको यूज कर रहा हूं और यूज करते करते ये छोटा सा पार्ट गिर जाए तो मैं क्या बोलूंगा, दिस पार्ट फेल ऑफ, है ना, ये टूट कर गिर गया या डिटैच होकर गिर गया, तो हम यूज करते हैं फेल ऑफ। फिर है फॉल आउट। अब देखिए फॉल आउट का मीनिंग एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग मीनिंग है। फॉल आउट क्या होता है, किसी भी एक चीज का प्रभाव, इफेक्ट, और ज्यादातर ये यूज होता है जैसे एयरक्राफ्ट्स वगैरह उड़ते हैं और आपने देखा होगा बॉम्ब्स वगैरह का एक्सप्लोजन होता है, तो वो जो बॉम्ब्स वगैरह का एक्सप्लोजन होता है उससे एयर में जो पॉल्यूटेंट्स फैल जाते हैं, एयर में जो पॉल्यूटेंट्स फैल जाते हैं उनको बोला जाता है fall out of the nuclear weapon, fall out of the explosion, fall out of the bomb, है ना। तो यहां पर उसका भी कोई सेंस नहीं है, बचा हमारा ऑप्शन फॉल थ्रू। जी हाँ, फॉल थ्रू का मतलब होता है if something goes in vain, और कोई चीज क्या हो जाए, फेल हो जाती है। जब हमारा कोई एफर्ट फेल हो जाए और व्यर्थ चला जाए तो उसको बोलते हैं फॉल थ्रू। तो आप समझ गए होंगे आंसर क्या आना है, आंसर आना है ऑप्शन नंबर सी।
तो यहाँ पर केवल हमने इसका आंसर नहीं सीखा, इसके आंसर के साथ साथ हमने चार अलग अलग फ्रेजेस का यूज भी सीखा कि जरूरी नहीं है एग्जाम में फॉल थ्रू ही आएगा, एग्जाम में इसके और भी ऑप्शंस आ सकते हैं आपके आ, काम में, है ना। तो इसी तरह से प्रैक्टिस की जाती है और यही तरह तरीका होता है एक तरह से एग्जाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करने का और उनको अटेम्प्ट करने का। ठीक है, तो जुड़िए हमारे साथ, मिलेंगे अगली वीडियो में अगले एक और शानदार क्वेश्चन में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।